जैहिन जैवारा दोस्तों आपका अपने चनल अपने चनल अपने की स्ट्ड़ी चेमा आप लोगों को स्वागत है दोस्तों आज हमारी क्लास टू है और पहले के अगर क्लास नहीं देखी है तो उसको जरूर देखें डिसक्रप्शन उसका लिंक दिया गया है आप महां जाकर इस वीडियो को जरूर देख लें अगर दोस्तों चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब और बैल आइकन घंडी को जरूर प्लेश करें और वीडियो को जादा साज्ड़ी ग्रूप और वाटसप ग्रूप में जरूर सेयर करें और जल्द है आप लोगों के लिए ट म्रतकों का टेला कंई घंडी होगा विड् Même सब्सक्राइबकरण करेंगों का जों सबी साथ ही जल्द से कमेंट करेंगा कौन सा होगा भी जो भी स्टुड़निस का राय्ड आंसर कर रहे ह।्म यहां पर यह पाकिस्तान के लर्काना जिले में इस्तित है और मोहन जोदर की खोज की गई है दोस्तों किसने की मोहन जोदर की खोज राखल राखल दास बनरजी ने इसकी मोहन जोदर की खोज की गई है यह की गई है 1922 में खोज की गई है और दोस्तों यह आपके फेक्ट थे आपको अच्टे से याद करने ना क्योंकि यहां से आपके स्कीन पर दोस्तों यह रहा जो आपसे पूछा गया आप देख सकते हैं पर मौन जो दोड़ो कहां इस्तित है ऑप्शन ए है खैवर पक्तु नक्खवा ऑप्शन भी है पंजाब ऑप्शन यह सिंदू ऑप्शन सी है बलुचिस्तान तो आपके बताना है राइट आंसर कौन सा होगा जली से सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर तो जो भी स्ट्रेंट इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नमबर डी उनका करेट होगा सिंद मतला वो जो था पाकिस्तान पाकिस्तान जो क्या है जो सिंद है जो पाकिस्तान में इस्तित है और यह पाकिस्तान के लर्काना जिल्ले में मौन जद्रो इस्तित है तो नेक्स कुशन देखते हैं के नेक्स सुन्हें सिंदुघाटी सबता के निम्न में से किस स्थल को सबसे पहले खोजा गया तो आपको बताना और यह प्रिविएस एक्जामिंश कूछे हैं टू आपको बताना एंसर एक स्कीश्चार DSि कौन होगा तो जाल इसका जो इसका जो राइट आंसर है ये लिखे08 ये सबसे पहले कोजा गया था सिंदोगाटी सब्यता में सबसे पहले दोसब crafts लुख किंए और राम राम सहानी ने किसने की दया राम सहानी ने और कभी की थी दोस्तों ये की थी 1921 में इसकी खोज की थी ठीक है उम्मीद करता हूं आपको ये कुश्चन समझने आ गया हुआ है तो नेस कुश्चन देखते हैं तो नेस कुश्चन है पुरा तात्ति वे कि स्थल सुर्व कोटदा किस राजिय में इस्तित है ऑप्शन है राजिस्तान ऑप्शन भी है बंजाव ऑप्शन सी भिहार ऑप्शन डी है घुजरा तो आपको बदलना समय से राइट आंसर कौन सा हुआ तो सभी साथ जले से कमेंट करेंगे इसका राइट ांसर तो जो भी स्टेय uns का राइट आंसर कर रहें ऑप्शन नमर डी उनका होगा यानो गुजरात जो सुर्पोटदा कहां इस्तित है किस राजिय में ये गुजरात राजिय में इस्तित है अगर बात करें तो पंजाब में हमारा रोपड र पॉपड जो है स्थी तो पंजाब में इस्तित है और अगर राज्स्थान की बात करें तो राज्स्थान में हमारा जो है SG OH काली कैदा यह राजस्थान में इस तल ठीक है उम्मित करता हूर यह समझदर आ गया ओए नेक्स कुशन देखते हैं नेक्स उक्षिन आपकी स्कीन पर दोस्तों यह रहा जो आपसे पूछा थे आप देख सकते हैं आपर भारत का इत्यास सिंदु घाटी सब्रिता के जन्म से सुरू सहर अस्तित्त में आई थी मतलब किस अस्तित्त में आए किस ECV में आपको बताना इस ECV का नाम बताना आपके स सामने चार ओप्षिन से हैं आप बताएं इसमें सहर राइट आंसर कौन सा होगा कि कौन से ECV मतलब सहर वह आया था सिंदु घाटी सब्रिता कौन से ECV में जली से बताएं इसका राइट आंसर कि तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों हुए हमारा है ऑप्षिन नम्र है करेक तो नेस्ट कुछिशन है सिंदगाटी सब्रिता की सबसे महतुपोड़ विशेष्ता क्या थी क्या थे ौप्शन देगा और वस्ति विनमें प्राणाली ओप्शन भी सतानीय परिवहण प्राणाली क्या थे आपको पताना समय राइट आंसर कौन सा होगा तो सभी साथ जी इसका राइट आंसर कमेंट करेंगे तो इसका जो राइट आंसर दूसरो हो हमारा option नमर सी इसका correct है यानि इट के जो भवन थे वो सिंदुगाटी सब्विता के लिए सबसे महत्वोड वहां की कलाकरती थी हम भी के नऍच्छन देखते हैं सिंदुगाटी सब्विता तो आपको बताना कैसी और यूगवी सब्विता आप्शन दीए कास यूगवी सब्विता आपको घंट ऊ सभिए तो सभी साथ जाले से कमेंट करें इसका राइट आंसर तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है वह हमारा आप्शन नमर डी यानि कास यूगजीन सब्विता है क्योंकि जो सिंद खाटी सब्विता में सबसे पहले कासे का प्रियोक किया था और कासा जो किस-किस से मिलकर बना दोस्तों यह कासा हमारा तावे प्लस तिन से मिलकर बना हुआ है तो नेस्कुरिशन देखते हैं कि सुर्षन है मोण जोड़ो नाम के अर्थ है मुर्बों का तीला है तो ये किस भासा में आपको बताना आप का सिंदी का आपका दरम राइट आंसर कौन सो वह गा है सभी साथ यह समय कमेंट करें था राइट आंसर तो इसके जो राइट आंसर दोस्तों हुआ है हमारा है option नम्मर डी राइट आंसर मतलब सिंधी भासा में जो मोहंज जोदड़ों का जो नुनाम का अर्थ है मुर्दों का टीला सिंधी भासा में कहा गया है next question देखते next question है हडपा के लोग निम लिखित भगवान में से किसकी पूजा नहीं करते थे यह बताना है option है option C कबूतर option B विश्णू option D स्वास्तिक आपको बताना राइट आंसर कौन सा होगा सभी सथ दिलिए से कमेंट करें इसका राइट आंसर तो इसका जो राइट आंसर तो वह हमारा है option नमबर भी इसका करेक्ट आंसर या विश्णू की पूजा नहीं करते थे किस की पूजा करते थे जो हडपा के जो लोग रोते थे धर्ती की पूजा करते थे और पसु पच्छी जल ब्रच आदी की इनकी पूजा किया करते थे लेकिन विश्णू भगवान की पूजा नहीं किया करते थे नेक्स कुशन देखते हैं कि नेक्स सिंद्धु घाटी सबीता के लोग किस की पुजा करते थे तो ऑप्चन है हनुमान ऑप्चन सी यह आयपपा ऑप्चन भी है काली ऑप्चन डिया पॉष्पटी आपको दरना समय सा राइट आंसर कौन सा हुआ जो कि पुजा करते थी यह पशुप पती कि पूजा करते थे यह कैसी मूर्टी तीन मुखी मूर्टी हो करती थी ठीक है नेस्ट कुशन देखते हैं कि सबसे पुराना वेद कौन सा है आपको बताना option A सामबेद option B option C अथरवेद option D रिग वेद तो सबसे पुराना वेद बताना आपके सामने चार options है आप बताएं इसका right answer कौन सा हुआ जली से सभी को इसका याद होना चाहिए right answer और दोस्तों जितने भी हमका कुशन कलवाने सभी प्रिवियस एक्जाम में कुशन पूशे गए हैं तो इसका right answer बताएं सभी तो इसका right answer दोस्तों हुआ हमारा option number D जो रिग वेद है वह सबसे पुराना वेद हैं और इसमें दोस्तों 10 मंडल कितने 10 मंडल हैं और 10 28 2 wife सुक्ति हैं ठीक है डश सुक्ति हैं और इसमें 10462 क्या है रिचाय हैं और इसके तीसरे मंडल में सूर्य देवता साविरती यानि गायत्री मंत्र का इसमें उल्लेक मिलता है और नवे मंडल में क्या होता है नवे मंडल में देवता सौम का उल्लेक मिलता है नेस्ट कुश्चन देखते हैं रिग में मंत्र है मतले आपको बदाने रिग में में कितने मंत्र है तो उप्शन दिएगे आपके सामने संबंदित ज्ञान संग रही थे आपको बताना से कौन साराइट आंसर होगा संगीत से संबंदित आप बताएट आंसर तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह हमारा है सामबेद में क्या है संगीत से संबंदित है और इसमें शामका रहत होता है ठीक है और रिचायन रिचाए में किस संबंदित हैं साम बेस से बट से जरूर का रजिक हए से राइट आसर कौन सा होगा कि ने तो इसका जो भी इस टुटेल दे रहा है ऑप्शन नंबर बी उनका करेक्ट होगा यानि अधर वेद का मोंड़ मुपदेश से सम्मंदित है नेस्ट कुशन देखते हैं तो नेस्ट कुशन आपकी स्कीन पर दोस्तों यह आप भारत की वैदिक काल अवधी कब तक चली वैदिक काल अवधी कब तक चली आपको बताना ऑप्शन यह हैं से लेकर 520 तक और ऑप्शन भी है 336 से 323 वी सी तक और ऑप्शन सी है 3000 से 26 वी सी तक और ऑप्शन डी यह 542 तो 323 वी सी तक तर आपको दन्सक्षार्ण से राइट आंसर कौन सा होगा तो सब शाथ जहले से कमेंट करें तो वैदिक काल का अवधी काल कब तक चला तो जो भी स्टुडेंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए उनका राइट होगा पंदरा सो से लेकर पांसो इसा पूरु तक जो वैदिक काल की अबदी माना जाता है नेस्ट कुशन देखते हैं नेस्ट कुशन निम लिखित में से कौन सा वेद जादुई अनुश्टानों और वसिकर्ड के बारे में बताता है तो कौन सा पताता option A है, अथरवेद, option C है, रिगवेद, option B है, सामवेद, option D है, यदरवेद, आपको इतना समसर right answer कौन सा होगा, तो सभी साती जल्दे से comment करेंगे, इसका right answer सभी को याद होना चाहिए, और दोस्तों, यह हम इतने question ला रहे हैं, बहुरती important question है, और आपको यह 220 की series daily मिलेगी, आपको इसी, तो जो भी students का right answer कर रहे हैं, option number A, उनका right answer होगा, यानि अथरवेद जो हमारा है, वो वेद जो है, जादोई अनुष्टानों और वसी करने से संबंदित बताता है, next question देखते हैं, next question है, युजूर बेद में, युजूर का अर्थ क्या है, option A है, जीवन, option B है, प्रकरती option C है बलिदान, option D है, आपको इसी में सा right answer कौन सा होगा, जो भी students का right answer कर रहा है, option number C, मतलब युजूर बेद में, जो युजूर का अर्थ है, वो है क्या है, बलिदान है, बलिदान क्या, बलिदान, ठीक है, next question देखते हैं, next question है, निमन में से किस वेद में बीमारियों का उप्चार दिया गया है, option A है, option A है, जीजूर, option D है, अथर, option C है, साम, तो आपको अधना समसर right answer कौन सा होगा, तो सभी साथ यह लिए से comment करें किसका right answer, तो जो भी students का right answer कर रहे हैं, option number D, उनका right answer, अथर, अथर वेद में क्या है, बीमारियों के उप्चार को दिया गया है, इसमें अथर वेद में दिया गया है, बीमारियों के उप्चार के बारे में, next question देखते है, तो next question आपकी स्कीन पर दोस्तों यह रहा है, आप देख सकते हैं, भारत में पाशान, काली, सिला, चित्रकारी, कहां पाई जाती है, option A है, नालंदा, option B है, भीम पेट का, option D है, ब भीम बेट का, इसका correct answer होगा, और भीम बेट का दोस्तों कहां पर है, यह भीम बीट का दोस्तों, यह मदब प्रदिश में, राए सेन, राए सेन जिले में, इस्तित है, next question देखते है, नैस कुशन है, धोला वीरा किस राज्य में, इस्तिता, option C है, गुजरात, option B, ज़ारकन आप्शन C है राजिस्तान, आप्शन D है 36 गड़ तो आपको बताना है राइट आंसर कौन सा होगा तो सभी साथ ही जले से कमेंट करें उसका राइट आंसर तो जो भी स्टुएंट्स का राइट आंसर कर रहे हैं आप्शन नंबर A उनका राइट आंसर होगा यानि धोला बीरा जो है गुज़रात राजी में गुजरात के मतलब जो कच्छ है अ कच्छ लेके जो भचाव availability मतलब भचाव तहलू का में इस्तित है और दोसथों अकर बात की जाए जो धोला बीरा है इसको इनोस्को में इनोस्को की सरणी में 2021 में सामिल किया गया है नाच्ट कुश्चन देखते हैं और दोस्तो हमारे ये 220 की कुश्चन कंप्लेट हुई और मिलते हैं नेक्स वीडियो में इसी तरह के हम इंपोर्टन कुश्चन आपको देते रहेंगे क्योंकि ये कुश्चन सभी के सभी प्रिवेस एक्जाम में पोछे हुए कुश्चन है आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जादा जादा से शेयर करें और लाइक, शेयर, कमेंट चलू करें थैंक ये फोर वाचिंग इस वीडियो चाहिन चाहिन चाहभारत